हेलो नमस्कार, मैं डॉक्टर रजनीश कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज की वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे क्षितिज भाग एक के पद्य खंड के ऊपर, जिस पर कि हमने एमसीक्यू क्वेश्चन तैयार किया है। इससे पहले हमने गद्य खंड पर एमसीक्यू बनाया था। उम्मीद है कि आप सभी को बहुत अच्छा लग रहा होगा और इसी पैटर्न पर आपके KVS TGT में प्रश्न पूछे जाएंगे। इसी उम्मीद से हम लगातार आप सभी के साथ जुड़े हुए हैं। और कहा जाता है कि युद्ध के मैदान में आखिर समय तक आपको लड़ाई लड़ते रहना चाहिए, तो इसलिए परीक्षा के एक दिन पहले तक लगातार आपको उसी ऊर्जा के साथ लगे रहना है जिस ऊर्जा के साथ आपने फॉर्म को भरा था। तो हार नहीं मार माननी है और लगातार मेहनत करते चलना है। चलते हम बात करते हैं पहले प्रश्न के ऊपर। प्रश्न पूछा गया है कि नरसिंह मेहता के संदर्भ में सही है। गुजरात के प्रसिद्ध संत कवि थे, महाराष्ट्र के प्रसिद्ध संत कवि थे, दक्षिण के प्रसिद्ध संत कवि थे, पंजाब के प्रसिद्ध संत कवि थे। तो यदि नरसिंह मेहता का नाम आप सभी ने सुना होगा, वैष्णव ते जन कहिए नाम से इन्होंने एक कविता लिखी हुई थी। तो इसका सही जवाब है आप लोगों के दिमाग में आने लगा ऑप्शन ए, गुजरात के प्रसिद्ध संत कवि थे नरसिंह मेहता, जिससे कि गांधी जी भी प्रभावित थे। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला प्रश्न है कि कबीर के संदर्भ में असत्य है। कबीर के जन्म और मृत्यु के बारे में अनेक किंवदंतियां प्रचलित हैं। सन तेरह सौ अंठानवे में काशी में उनका जन्म हुआ और 1518 के आसपास मगहर में देहांत। कबीर ने विधिवत शिक्षा पाई थी। सत्संग, पर्यटन तथा अनुभव से उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया था। तो इसमें हमें बताना है कि असत्य कौन सा ऑप्शन है। तो आपके दिमाग में तुरंत आ गया होगा कि मस कागज छियो नहीं, कलम गयो ना हाथ। तो कबीर विधिवत रूप से शिक्षा नहीं प्राप्त किए थे। ये ऑप्शन क्या हो गया, गलत हो गया। बाकी जितने भी ऑप्शन दिए गए यहाँ पर सभी सत्य हैं। तो आगामी परीक्षा के दृष्टिकोण से इन ऑप्शंस को भी आप ध्यान में रखिए। और मुझे ऐसा लगता है बार बार कि आप लोग जैसे एग्जाम हॉल में जाएंगे तो आपको लगेगा कि क्वेश्चन पेपर यहीं से सेट किया गया है, तो उसी तन्मयता के साथ आप लोग देखिए। आगे हम बात करते हैं कि भक्तिकालीन निर्गुण संत परंपरा के प्रमुख कवि कबीर की रचनाएं किसमें संग्रहित नहीं है। आप देख रहे हैं यहाँ पर सवाल पूछा गया कि संग्रहित नहीं है। ऑप्शन दिया गया है कबीर ग्रंथावली में, बीजक में, गुरु ग्रंथ साहब में, सूरसागर में। तो कबीर की रचनाएं कहाँ पर संकलित नहीं है, आपने ऑप्शन देखा होगा और तुरंत आपके दिमाग में आ गया होगा कि इसका सही जवाब ऑप्शन डी है। सूरसागर में कबीर की रचनाओं का संकलन नहीं है, बल्कि आप देखेंगे तो कबीर ग्रंथावली में, बीजक में और गुरु ग्रंथ साहब में इनकी रचनाएं आपको मिल जाएंगी। और सेम टू सेम उसी पैटर्न पर ऊपर के तीन ऑप्शन सही हो रहे हैं तो नीचा नीचे का एक गलत हो जा रहा है। और केवीएस का अगर आप फॉर्म देखेंगे, आप जो भी क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो एलडीसी का, तो इसी पैटर्न पर क्वेश्चन बने हुए हैं। आगे हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला प्रश्न है।
कबीर के संदर्भ में असत्य है। कबीर अत्यंत उदार, निर्भय तथा सदगृहस्थ संत थे। राम और रहीम की एकता में विश्वास रखने वाले कबीर ने ईश्वर के नाम पर चलने वाले हर तरह के पाखंड, भेदभाव और कर्मकांड का समर्थन किया। उन्होंने अपने काव्य में धार्मिक और सामाजिक भेदभाव से मुक्त मनुष्य की कल्पना की। ईश्वर प्रेम, ज्ञान तथा वैराग्य, गुरु भक्ति, सत्संग और साधु महिमा के साथ आत्मबोध और जगत बोध की अभिव्यक्ति उनके काव्य में हुई है। तो हमें बताना कि असत्य कौन सा है। आप देख रहे हैं कि क्वेश्चन बहुत छोटा है, लेकिन जो इसके विकल्प दिए गए हैं वो बड़े-बड़े हैं, उनको पढ़ने में वक्त लग सकता है और समझने भी वक्त लग सकता है। तो आप लोगों ने समझ लिया होगा कि इसका असत्य ऑप्शन कौन सा हो सकता है। सही जवाब है ऑप्शन बी। सारी चीजें कहने के बाद बोल दिया गया कि आ, कबीर ने समर्थन किया था, जो कि गलत है। यहाँ पर उन्होंने खंडन किया था, इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। आगे बात करते हैं इस, इस तरीके से इसका सही जवाब हो गया ऑप्शन बी। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे कि कबीर के संदर्भ में असत्य है। फिर से कबीर से संबंधित क्वेश्चन जो पूछा गया वो असत्य पर आधारित है। विकल्प दिए गए हैं कि कबीर की भाषा की सहजता ही उनकी काव्यात्मकता की शक्ति है। जनभाषा के निकट न होने के कारण उनकी काव्य भाषा में दार्शनिक चिंतन को जटिल ढंग से व्यक्त करने की ताकत है। साखियों में प्रेम का महत्व, संत के लक्षण, ज्ञान की महिमा, बाह्य आडंबरों का विरोध आदि भावों का उल्लेख हुआ है। कबीर कहते हैं कि ज्ञान की सहायता से मनुष्य अपनी दुर्बलताओं से मुक्त होता है। तो आपके दिमाग में तुरंत आ गया होगा कि असत्य कथन कौन है। बिल्कुल सही जवाब आप लोगों के दिमाग में आ रहा है, ऑप्शन बी है कि जनभाषा के निकट न होने के कारण, जबकि यहाँ पर जनभाषा के निकट है, यह ऑप्शन हो गया, और जटिल ढंग से नहीं बल्कि सरल ढंग से यहाँ पर प्रस्तुत किया गया है। तो शब्दों को बदल दिया गया है और यही इसी टाइप से तो क्वेश्चन बनते हैं और आपको यही इसी टाइप की प्रैक्टिस करने की जरूरत है। अगर क्रिकेट के शैली में कहें तो जो भी स्टंप्स के सामने गेंद जा रही है उसको आपको रक्षात्मक ढंग से खेलना है और जो एकदम से बाहर जा रही है उसको छोड़ देना है, नहीं तो कभी भी किनारा लेकर आप अपना विकेट गंवा सकते हैं। तो इसी हिसाब से क्वेश्चंस को पढ़ना है, आराम से पढ़ना है। आप देख रहे हैं कि ऑप्शन सी जो दिया गया है कबीर की साखियों के बारे में दिया गया है, तो आगामी परीक्षा के दृष्टिकोण से जरूर इसको ध्यान में रखिए कि किन-किन चीजों का इसमें उल्लेख किया गया है। हो सकता है कि आगे विकल्प के तौर पर यही चारों इसकी विशेषताएं आ जाएं साखियों को लेकर, तो किसी भी तरीके से प्रश्न बन सकते हैं, इसलिए आपको हर एंगल से आपको देखना पड़ेगा। इस प्रश्न का सही जवाब बी था, आप लोगों ने नोट कर लिया होगा। चलते हैं आगे, बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला प्रश्न है कि काबा फिर काशी भया, रामई भया रहीम, मोट चून मैदा भया, बैठी कबीरा जी।
तो उपयुक्त पंक्तियाँ किसकी हैं, ये यहाँ पर सवाल पूछा गया। ऑप्शन दिया गया रहीम, कबीर, तुलसीदास, रसखान। तो बहुत सारे विद्यार्थियों के दिमाग में आने लगा होगा सही जवाब, और बिल्कुल सही जवाब तक आप लोग पहुँच रहे हैं। सही जवाब है ऑप्शन बी, कबीर। जबकि आप देख रहे हैं कि पंक्ति में रहीम और कबीर दोनों दिया गया है, हो सकता है कि ज्यादा दिमाग लगाने के बाद कुछ विद्यार्थी रहीम भी कर सकते हैं, लेकिन इसका सही जवाब है यहाँ पर ऑप्शन बी। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। संत भाई आई ज्ञान की आंधी रे, इसमें कौन सा अलंकार है? क्योंकि आप देख रहे हैं कि टेक्स्ट को ध्यान में रखते हुए तो प्रश्न बनाए गए हैं, हिंदी व्याकरण को भी ध्यान में रखा गया है, इसलिए ऐसा प्रैक्टिस सेट मेरे ख्याल से अभी कम ही प्रयोग के तौर पर आपको अन्य चैनलों पर दिखा होगा। तो यहाँ पर आपके दिमाग में तुरंत आ गया होगा कि संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास, यमक, रूपक, उपमा। तो यहाँ पर सही जवाब हो गया ऑप्शन सी, रूपक अलंकार। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। ललद्य, ललद्य के संदर्भ में असत्य है। आप देख रहे हैं नाम भी थोड़ा सा अजीब है और ट्रेडिशनल अगर आप हिंदी साहित्य की पढ़ाई करते हैं तो उसमें ललद का नाम बहुत कम आता है, लेकिन हम देखते हैं कि इनके बारे में असत्य कथन कौन सा है, क्योंकि एनसीईआरटी की बुक में इनको पढ़ना है और आपके सिलेबस में भी लगा है। कश्मीरी भाषा के लोकप्रिय संत कवित्री हैं। इनको ललेश्वरी, लला, लल योगेश्वरी, ललारिफा आदि नामों से भी जाना जाता है। इनकी काव्य शैली को वैशाख कहा जाता है। इन्होंने धार्मिक आडंबरों का विरोध किया और प्रेम को सबसे बड़ा मूल्य बताया है। तो ललद्य के बारे में कौन सा कथन यहाँ पर असत्य है? आपने देखा होगा कि हमने तो सब कुछ पढ़ा, लेकिन ऑप्शन सी इसका सही जवाब नहीं है, क्योंकि इन्होंने वैशाख शैली को नहीं बल्कि वाक शैली को अपनाया हुआ है। तो आप अपने नोटबुक में इसको नोट कर लीजिए। बाकी ऑप्शन बी ललद्य के बारे में काफी इंपॉर्टेंट है, इनके नामों को लेकर, ललेश्वरी, लला, लला योगेश्वरी, लतारिफा, ललारिफा। तो इस हिसाब से हो सकता है कि विकल्प में इस तरीके से सवाल पूछ लिए जाए। तो उम्मीद है कि आप ध्यान में रखेंगे, मेरी हर बातों को आप ध्यान में रख कर चलेंगे तो किसी भी तरीके का प्रश्न आएगा तो वहां पर दिक्कत नहीं होगी। चलते हैं आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। पूछा गया कि निम्नलिखित में से असंगत है। कबीर के दोहे, मीरा के पद, तुलसी की चौपाई, रस खान के सोरठे। तो आप देख रहे हैं थोड़ा सा ये New Pattern पर आधारित क्वेश्चन आपको दिख रहा है और आपको क्वेश्चन देखने के बाद काफी अच्छा लग रहा होगा कि ऐसा प्रश्न आएगा तो आप सभी जो भी इस चैनल से जुड़े हुए विद्यार्थी हैं वो अपना हंड्रेड परसेंट वहां पर क्वेश्चन सही करके आएंगे। असंगत कौन सा है? बातों ही बातों में आप लोगों ने बिल्कुल इसका सही जवाब दे दिया, ऑप्शन डी। रसखान सोरठे के लिए नहीं बल्कि सवैये के लिए फेमस है, तो इस तरीके से इसका सही जवाब ऑप्शन डी होगा। बाकियों को आप, आप फ्यूचर के दृष्टिकोण से ध्यान में रखिए। अगर तुलसी से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाए, मीरा से आ जाए, कबीर से आ जाए, तो इस टाइप के शैली पर आधारित एक प्रश्न बनाया गया था तो आप सही कर पाएंगे। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे।
पूछा गया है कि भक्ति काल की व्यापक जनचेतना और उसके अखिल भारतीय स्वरूप से परिचित कराने के उद्देश्य से क्षितिज भाग एक में ललद्य के कितने वाक्यों का हिंदी अनुवाद प्रस्तुत किया गया है। जब आप ललद्य के बारे में पढ़ेंगे तो उसमें उन बताया गया है कि कितने वाक्यों का अनुवाद कराया गया। ऑप्शन दिया गया है चार, पाँच, सात, आठ। तो इसका जो सही जवाब है यहाँ पर आपके दिमाग में भी आने लगा होगा और जिन बच्चों के दिमाग में नहीं आया होगा तो सही जवाब है ऑप्शन ए, चार वाक्यों का अनुवाद किया गया है। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे कि ललद के वाक्यों के संदर्भ में सही नहीं है। हो सकता है कि कई विद्यार्थी इस उच्चारण को लेकर कंफ्यूज हो रहे हों, तो वो इसको पढ़ें, बाकी मेरे ध्वनि से इसको कोरिलेट करने की कोशिश करें, क्योंकि ना मैं कभी इनको पढ़ा था ना आप लोग, अगर सीबीएसई बोर्ड वाले विद्यार्थियों को छोड़ दिया जाए तो। ललद के वाक्यों के संदर्भ में सही नहीं है। पहले वाक्य में ईश्वर प्राप्ति के लिए किए जाने वाले अपने प्रयासों की व्यर्थता की चर्चा की है। दूसरे में आडंबरों का विरोध करते हुए यह कहा गया है कि अंतःकरण से संभावी होने पर ही मनुष्य की चेतना व्यापक हो सकती है। तीसरे वाक्य में कवयित्री के सामाजिक चेतना की अभिव्यक्ति है। चौथे वाक्य में भेदभाव का विरोध और ईश्वर की सर्वव्यापकता का बोध है। ऊपर जब हमने चार वा, वाक्यों की चर्चा की थी, उन्हीं चार वाक्यों की यहाँ पर विषय वस्तुओं को दिया गया है, तो उसी पर आधारित ये प्रश्न था। सही जवाब इसका है कौन सा सही नहीं है। यहाँ पर देखिए तो हमें बताना है ऑप्शन सी। इसमें बताया गया कि तीसरे वाक्य में कवयित्री के सामाजिक चेतना की अभिव्यक्ति है। यहाँ पर होना चाहिए था आत्मिक चेतना की अभिव्यक्ति हुई है। ठीक है, तो बस यहाँ पर आपको यही जो परिवर्तन किया गया था इसी की वजह से ये कथन क्या हो गया है, गलत हो गया। तो सही जवाब हो गया ऑप्शन सी। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे कि ललद वाक्यों का हिंदी में अनुवाद किसने किया है? ललद के वाक्यों का हिंदी में अनुवाद किसने किया है? ऑप्शन दिया गया है मीराबाई, महादेवी वर्मा, मीराकांत, महाश्वेता देवी। तो किसने अनुवाद किया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन है, इस एंगल से भी आ सकता है और जिस ने इसका अनुवाद किया है बहुत ही इंपॉर्टेंट वो लेखक भी रहा है। ऑप्शन इसका सही है सी, मीरा कांत ने किया है। और मीरा कांत से ऑलरेडी इनसे खुद सवाल पूछे जाते हैं, उन्होंने इसका अनुवाद किया है, तो ध्यान में रखिए आप। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे कि रसखान के संदर्भ में सही नहीं है। रसखान के संदर्भ में सही नहीं है। रसखान का जन्म 1548 में हुआ माना जाता है। उनका मूल नाम सैयद इब्राहिम था। वे दिल्ली के आसपास के रहने वाले थे।
कृष्ण भक्ति ने उन्हें ऐसा मुग्ध कर दिया कि बल्लभाचार्य से शिक्षा ली। तो रसखान के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? जो भी विद्यार्थी बहुत सीरियसली एनसीईआरटी किताबों का अध्ययन किया होगा और मेरे चैनल को फॉलो किया होगा शॉर्ट नोट्स के माध्यम से, तो उनके दिमाग में इसका सही जवाब आने लगा होगा और वो परेशान भी हो रहे होंगे कि अब चौदहवें क्वेश्चन पर बात कीजिए। सही जवाब है इसका, बहुत ही ध्यान से आपको इसका सही जवाब देना है, ऑप्शन डी है। दिया गया कि कृष्ण भक्ति ने उन्हें ऐसा मुग्ध कर दिया कि बल्लभाचार्य से दीक्षा ली थी, बल्कि यहाँ पर क्या होना चाहिए था, विट्ठलनाथ, विट्ठलनाथ से उन्होंने दीक्षा ली थी। तो क्योंकि इसी तरीके से प्रश्न बनते हैं, प्रश्न बनेंगे कैसे, ऐसे ही बनते हैं। तो आप लोगों को ये प्रश्न देखकर अच्छा लगा होगा कि इस टाइप से भी आ सकते हैं सवाल। तो सही जवाब हो गया ऑप्शन डी। आप बिल्कुल ध्यान में रखिए, रसखान के गुरु के तौर पर विट्ठलनाथ को माना जाता है। हालाँकि अष्टछाप में चार चार कवियों को इधर उधर बांटा गया है, उनको भी ध्यान में रखिए, लेकिन रसखान किसके शिष्य रहे हैं वो आज क्लियर हो गया होगा आप सभी को। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला प्रश्न है कि रसखान के संदर्भ में सही नहीं है, और प्रश्न जितना छोटा है विकल्प उतने ही बड़े बड़े हैं। रसखान के संदर्भ में सही नहीं है। कवि रसखान की अनुरुक्ति न केवल कृष्ण के प्रति प्रकट हुई, बल्कि कृष्ण भूमि के प्रति भी उनका अनन्य अनुराग व्यक्त हुआ है। उनके काव्य में कृष्ण की रूप माधुरी, ब्रज महिमा, राधा कृष्ण की प्रेम लीलाओं का मनोहर वर्णन, वे अपनी प्रेम की तन्मयता, भावविवलता और आसक्ति के उल्लास के लिए जितने प्रसिद्ध हैं, उतने ही अपनी भाषा की मार्मिकता, शब्द चयन तथा व्यंजक शैली के लिए। उनके यहाँ ब्रज भाषा का अत्यंत नीरस नीरस और जटिल प्रयोग मिलता है, जिसमें शब्दाडंबर भी है। आप देख रहे हैं कि जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं उसमें तो पहले हमें बताना है कि सही नहीं है, तो डी ऑप्शन जो है वो सही नहीं है, क्योंकि अत्यंत सरस और सरल प्रयोग मिला है यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या हो गया, ये ऑप्शन गलत हो गया। और परीक्षा में क्या होता है कि टेस्ट ही करना होता है, तो बहुत ज़्यादा तर्क यहाँ पर लगा लगा कर अगर कोई देखना चाहे तो फिर उसका समय ही अपव्यय माना जाएगा। लेकिन जानकारी के लिए आप ध्यान में रखिए कि यहाँ पर होना चाहिए था ब्रज भाषा का अत्यंत सरस और जटिल प्रयोग मिलता है और शब्दाबन सब शब्दाडंबर भी नहीं है, तो ये होना चाहिए था। बाकी आप देख रहे हैं कि ऑप्शन जो दिए गए हैं वो एक एक कथन के बराबर है। हो सकता है कि ये सब पूछ लिया जाए, तो जब भी कृष्ण की चर्चा की जाएगी और कृष्ण भूमि की चर्चा की जाएगी तो वहां पर रसखान का नाम तुरंत आपके दिमाग में आ जाना चाहिए, साथ में सवैये का भी। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का जो यहाँ पर सही जवाब था ऑप्शन डी था। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। पूछा गया कि निम्नलिखित में से प्रेम वाटिका किसकी रचना है? प्रेम वाटिका किसकी रचना है? ऑप्शन दिया गया जायसी, रसखान, मीराबाई, सूरदास। तो आपके दिमाग में तुरंत आ गया होगा कि हमने पढ़ा था कि रसखान की रचना है प्रेम वाटिका। इसके साथ ही सुजान रसखान नाम से एक और रचना का जिक्र किया गया है, तो इसको भी आप ध्यान में रख सकते हैं।
आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला प्रश्न है कि मानुष हो तो वही रसखानी, बसो ब्रज गोकुल गांव की ग्वारन। उपरोक्त पंक्तियों का आशय है। अब देख रहे हैं कि पंक्तियों पर आधारित क्वेश्चन पूछ लिया गया। मानुष हो तो वही रसखानी, बसों ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन, उपरोक्त पंक्तियों का आशय क्या है? ऑप्शन दिया गया है कृष्ण की मुरली के धुन और उनकी मुस्कान के अचूक प्रभाव तथा गोपियों की विवशता का वर्णन है। कृष्ण के रूप सौंदर्य के प्रति गोपियों की उस मुग्धता का चित्रण है जिसमें वे स्वयं कृष्ण का रूप धारण कर लेना चाहती हैं। कृष्ण और कृष्ण भूमि के प्रति कवि का अनन्य समर्पण भाव व्यक्त हुआ है। और आखिरी ऑप्शन में इनमें से कोई नहीं। तो आप देख रहे हैं पंक्तियों का अच्छे से आप अगर एक से दो बार रिवीजन करेंगे तो इसका अर्थ खुलकर आपके सामने आ जाएगा। सही जवाब है ऑप्शन सी। इन पंक्तियों में कृष्ण और कृष्ण भूमि के प्रति कवि का अनन्य समर्पण भाव व्यक्त हुआ है। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। जब आप रसखान के सवैयों को पढ़ेंगे तो उसमें कुल चार सवैयों के बारे में चर्चा की गई है और उनका भी विषय वस्तु अलग अलग है। अगला प्रश्न है, या लकटी अरु कामरिया पर राज तीहू पुर को तज डरव। उपयुक्त पंक्तियों का आशय है। कृष्ण की मुरली की धुन और उनकी मुस्कान के अचूक प्रभाव तथा गोपियों की व्यवस्था का वर्णन है। कृष्ण के रूप सौंदर्य के प्रति गोपियों की उस मुग्धता का चित्रण है जिसमें वे स्वयं कृष्ण का रूप धारण कर लेना चाहती हैं। कृष्ण और कृष्ण भूमि के प्रति कवि का अनन्य समर्पण भाव व्यक्त हुआ है, इनमें से कोई नहीं। तो देख रहे हैं आपके ऑप्शन बिल्कुल वही दिए गए हैं और इस प्रैक्टिस सेट के माध्यम से आप सभी को यह भी बताना हमारा उद्देश्य है कि जो चारों सवैये दिए गए हैं उनकी विषय वस्तु क्या है। तो अगर आपने पढ़ा होगा तुरंत आपके दिमाग में विषय वस्तु आ रहे होंगे। सही जवाब है इसका ऑप्शन सी। इस पंक्ति में भी कृष्ण और कृष्ण भूमि के प्रति कवि का अनन्य भाव दिखाई पड़ रहा है, जो समर्पण का भाव है वो दिख रहा है। आगे बात करते हैं, अगला प्रश्न है, मोर पखा सिर ऊपर राखी हूं, गुंज की माल गरे पहिराऊंगी, ओढ़ पीतंबर ले लकुटी, बन गोधन ग्वारन संग फिराऊंगी। उपरोक्त पंक्तियों का आशय है। कृष्ण की मुरली की धुन और उनकी मुस्कान के अचूक प्रभाव तथा गोपियों की व्यवस्था का वर्णन है। कृष्ण के रूप सौंदर्य के प्रति गोपियों की उस मुग्धता का चित्रण है जिसमें वे स्वयं कृष्ण का रूप धारण कर लेना चाहती हैं। कृष्ण और कृष्ण भूमि के प्रति कवि का अनन्य समर्पण भाव व्यक्त हुआ है, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 18 का जब एक से अधिक बार आप रिवीजन करेंगे पंक्तियों का तो आपके दिमाग में तुरंत ये अर्थ खुलकर आ जाएगा। सही जवाब है ऑप्शन बी, कृष्ण के रूप सौंदर्य के प्रति गोपियों के उस मुग्धता का चित्रण है जिसमें वे स्वयं कृष्ण का रूप धारण कर लेना चाहती हैं। तो इस तरीके से सही जवाब हो गया ऑप्शन बी। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे, वो भी पंक्तियों पर ही आधारित है और आप सभी को अब लग रहा होगा कि आप सभी एग्जाम हॉल में बैठे हैं और पेपर ऐसा ही आने वाला है।
क्वेश्चन दिया गया कि कानन दय अंगुरी रहिबो जबही मुरली धुनि मंद बजै हैं, मोहनी तानन सो रख रसखानी अटा चढ़ी गोधन है तो गए हो। पहले आप देख रहे हैं कि सब ब्रज भाषा के शब्द हैं और जो भी ब्रज क्षेत्र के विद्यार्थी होंगे उनको तो बिल्कुल दिक्कत नहीं हो रही होगी, और जो इधर उधर के होंगे थोड़ा सा उनको अर्थ लेने में दिक्कत हो रही होगी। तो पूछा गया कि इन पंक्तियों का आशय क्या है। ऑप्शन आप देख रहे हैं कि सेम टू सेम है, तो मुझे उम्मीद है कि ये चौथा ऑप्शन लगातार इसी टाइप का सब दिया गया है चौथी बार, तो याद हो गए होंगे। तो मैं केवल अब आपको सही जवाब की तरफ ही ले जा रहा हूँ। सही जवाब है ऑप्शन ए, कृष्ण की मुरली की धुन और उनकी मुस्कान के अचूक प्रभाव तथा गोपियों की विशेषता का व्यवस्था का वर्णन इसमें किया गया है। ठीक है, तो इस तरीके से ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। आगे बात करते हैं, अगला प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सवैया छंद के संदर्भ में सही है। पहले सवाल आ जाता था कि सवैया में कितनी मात्रा है, क्या है, लेकिन अब बदलते हुए पैटर्न पर आप देख रहे हैं कि कैसे कैसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं, उसी पैटर्न पर यहाँ पर सवाल मैंने भी बनाया है। आप देखेंगे इस प्रश्न में सवैये से सभी चीजें आपको पता चल जाएंगी। सवैया छंद के संदर्भ में सही है, एक यह एक वार्णिक छंद है जिसमें 22 से 26 वर्ण होते हैं। यह ब्रज भाषा का बहुप्रचलित है और उपरोक्त सभी। तो इस तरीके से ऑप्शन डी इसका सही जवाब होगा। कई विद्यार्थी लगाकर बैठे होंगे, लेकिन उससे ज्यादा जरूरी है कि आगामी परीक्षा के दृष्टिकोण से जरूर ध्यान में रखिए कि सवैया जो है वो वार्णिक छंद है, इसमें जो मात्राएं हैं 22 से 26 हैं और ज्यादातर ये ब्रज भाषा में प्रचलित है, और उससे भी ज्यादा जरूरी है कि रसखान इसके मास्टर माने जाते हैं, तो इसको ध्यान में रखना है। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे, माखनलाल चतुर्वेदी के संदर्भ में असत्य है। ऑप्शन दिया गया है माखनलाल चतुर्वेदी का जन्म मध्य प्रदेश के होशंगाबाद में अठारह सौ नवासी में हुआ। माखनलाल चतुर्वेदी की रचनाएं राष्ट्रीय भावना से युक्त हैं। वे देशभक्त कवि एवं प्रखर पत्रकार थे। माखनलाल चतुर्वेदी को साहित्य अकादमी नहीं मिला था। तो कौन सा कथन है जो माखनलाल चतुर्वेदी के संदर्भ में असत्य है? तो आपके दिमाग में तुरंत इसका सही जवाब आने लगा होगा कि हमने तो पढ़ा था माखनलाल चतुर्वेदी को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है, जबकि ऑप्शन में बताया जा रहा है कि नहीं मिला था। तो इस तरीके से इसका सही जवाब हो गया ऑप्शन डी। अब आपके दिमाग में आना चाहिए कि साहित्य अकादमी पुरस्कार किस रचना पर माखनलाल चतुर्वेदी को मिला है। आप चाहें तो कमेंट्स बॉक्स में इसको बता सकते हैं। फिर भी आगामी परीक्षा के दृष्टिकोण से बिल्कुल ध्यान में रखिए कि ऊपर के जो भी तीनों ऑप्शन दिए गए हैं सब माखनलाल चतुर्वेदी के संदर्भ में सत्य हैं, जबकि ऑप्शन डी जो दिया गया है कि साहित्य अकादमी नहीं मिला है, ये ऑप्शन गलत है। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से माखनलाल चतुर्वेदी ने किस पत्रिका का संपादन नहीं किया है? ऑप्शन दिया गया है प्रभा, कर्मवीर, प्रताप, माधुरी। तो आपके दिमाग में इसका सही जवाब आने लगा होगा कि माखनलाल चतुर्वेदी ने किस पत्रिका का संपादन नहीं किया है। सही जवाब है ऑप्शन डी, माधुरी का नहीं किया, बल्कि उन्होंने प्रभा, कर्मवीर, प्रताप इन तीनों पत्रिकाओं का संपादन किया है। आगे बात करते हैं, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से माखनलाल चतुर्वेदी की रचना नहीं है। निम्नलिखित में से माखनलाल चतुर्वेदी की रचना नहीं है। ऑप्शन दिया गया है हिम किरीटिनी, समय देवता, हिम तरंगिणी, वेणुलोक गूंजे धरा। तो आप सभी विकल्पों को अच्छे से देख रहे होंगे और आपके दिमाग में आ रहा होगा कि कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो कि माखनलाल चतुर्वेदी की रचना के में नहीं आता है। तो जो ऑप्शन दिया गया है सही जवाब है ऑप्शन बी, समय देवता। यहाँ पर जो ऑप्शन है क्या है, माखनलाल चतुर्वेदी की रचना नहीं है, बल्कि अगर यहाँ पर साहित्य देवता होता तो यहाँ पर माखनलाल चतुर्वेदी की रचना हो सकती थी। बाकी आप देख रहे हैं हिम किरीटनी, हिम तरंगिणी, वेणुलोक गूंजे धरा, ये सब माखनलाल चतुर्वेदी की रचना है, लेकिन समय देवता इनकी रचना नहीं है। ये भी आपके दिमाग में आना चाहिए कि आखिरकार समय देवता किसकी रचना है, क्योंकि जब आप देखेंगे देवता पर आधारित कई रचनाएं हैं, जैसे गुनाहों का देवता, समय देवता, साहित्य देवता, भाग्य देवता, ठीक है। तो इन देवताओं को जरूर ध्यान में रखिए, बहुत काम में आने वाले हैं। तो संकेतों को भी समझिए, हमेशा उत्तर की प्रतीक्षा में मत रहिए कि मैं बता दूं तुरंत कि समय देवता। थोड़ा सा आपको मेहनत करना पड़ेगा और एक बार देख लेंगे तो जीवन भर याद रहेगा। और चाहे तो आप कमेंट्स बॉक्स में इसको लिख सकते हैं। चलते हैं आगे, बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे कि निम्नलिखित में से माखनलाल चतुर्वेदी को साहित्य जगत में जाना जाता है। निम्नलिखित में से माखनलाल चतुर्वेदी को साहित्य जगत में जाना जाता है। एक भारतीय आत्मा, राष्ट्र कवि, भारतीय कवि, भारतीय आत्मा। तो किसके रूप में माखनलाल चतुर्वेदी को जाना जाता है? आपके दिमाग में तुरंत इसका सही जवाब आने लगा होगा कि हमने पढ़ा था कि माखनलाल चतुर्वेदी को एक भारतीय आत्मा के नाम से जाना जाता है। सही जवाब हो गया ऑप्शन ए। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। पूछा गया कि कैदी और कोकिला कविता के संदर्भ में सही है। कैदी और कोकिला कविता के संदर्भ में सही है। ऑप्शन दिया गया है, यह कविता भारतीय स्वाधीनता सेनानियों के साथ जेल में किए गए दुर्व्यवहारों और यातनाओं का मार्मिक साक्ष्य प्रस्तुत करती है। कोकिल से अपने मन का दुख, असंतोष और ब्रितानी शासक के प्रति अपने आक्रोश को व्यक्त करते हुए वह कहता है कि यह समय मधुर गीत गाने का नहीं बल्कि मुक्ति का गीत सुनाने का है। कवि को लगता है कि कोयल भी पूरे देश को एक कारागार के रूप में देखने लगी है, इसलिए अर्धरात्रि में चीख उठती है या फिर उपरोक्त सभी। तो देखिए, कई बार प्रश्न बनाने का एक उद्देश्य होता है कि अगर आप कैदी और कोकिल नाम की कविता को नहीं पढ़े होंगे तो भी इस प्रश्न के माध्यम से सारी चीजों को आप जान पाएंगे। पहले तो आपके दिमाग में आना चाहिए कि कैदी और कोकिला नामक जो कविता है उसके कवि कौन है, आपके दिमाग में आ भी गया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। इस प्रश्न का सही जवाब है उपयुक्त सभी। तो बाकी तीनों ऑप्शन को बिल्कुल आप ध्यान में रखिए कि इसमें स्वाधीनता सेनानियों के बारे में चर्चा की गई है। ऐसे सेनानी हैं जो कि जेल में बंद हैं उस समय और उनके साथ दुर्व्यवहार हो रहा है, उनको परेशान किया जा रहा है, यातनाएं दी जा रही हैं। फिर यहाँ पर तुलना जो कवि है कोयल और कैदी दोनों को एक साथ देखा है कि कोयल भी अपने को आजाद महसूस नहीं कर रही है, रात में चीख जा रही है, वो भी अर्धरात्रि में। तो ये सारी चीजें हैं। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। पूछा गया है कि इस हुंकृति पर अपनी कृति से और कहो क्या कर दूं, कोकिल बोलो तो मोहन के व्रत पर प्राणों का आसव किसमें भर दूं, कोकिल बोलो तो। उपरोक्त पंक्तियां किसकी हैं? तो क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन एक दूसरे से कोरिलेटेड है तो हो सकता है कि आपको ये जवाब तुरंत आ गया होगा, लेकिन मैं बार बार कहता हूँ कि ये मानकर चलिए कि आप फाइनल एग्जाम में बैठे हुए हैं और वहां पर आपके हंड्रेड क्वेश्चंस में ये सब प्रश्न दिख रहे हैं। तो सही जवाब आप लोगों के दिमाग में आने लगा है। ऑप्शन दिया गया था इस पंक्ति के लिए सुमित्रा नंदन पंत, माखनलाल चतुर्वेदी, केदारनाथ अग्रवाल, राजेश जोशी। सही जवाब है ऑप्शन बी माखनलाल चतुर्वेदी। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सुमित्रा नंदन पंत की रचनाओं का असंगत समूह है। एकदम से एनसीईआरटी के पैटर्न पर यहाँ पर क्वेश्चन रखे गए हैं, जो भी केवीएस चाहता है उसी आधार पर आप सभी की एक तरीके से यहाँ पर प्रैक्टिस हो रही है। तो सुमित्रा नंदन पंत की रचनाओं का असंगत समूह क्या है? बातों ही बातों में आप लोगों ने ऑप्शंस को देख लिया होगा, लेकिन हमारे साथ दिव्यांग बच्चे भी पढ़ते हैं तो उनके लिए मैं ऑप्शन बार बार पढ़ता हूँ। ऑप्शन ए दिया गया है वीणा, ग्रंथि, गुंजन, ग्राम्या। दूसरा ऑप्शन है पल्लव, युगांत, स्वर्ण किरण। तीसरा ऑप्शन है स्वर्ण धूलि, कला और बूढ़ा चांद, लोकायतन। चौथा है चिदम्बरा, हिम किरीटनी, साहित्य देवता। तो असंगत समूह कौन सा है? आपके दिमाग में तुरंत आ गया होगा कि ऑप्शन डी जो है वो असंगत है, क्योंकि हिम किरीटनी साहित्य देवता पंत की रचनाओं में नहीं आएंगे बल्कि वो दूसरे की रचनाओं में आएंगे। और किसके रचना में आएंगे? अचानक आपका दिमाग बोल उठा होगा कि वो है माखनलाल चतुर्वेदी। बाकी हर एक चीज कहने की जरूरत नहीं है, मौन भी अभिव्यंजना है, आप सारी लोग जानते होंगे इस चीज को। अगला प्रश्न है कि सुमित्रा नंदन पंत के संदर्भ में असत्य है। सुमित्रा नंदन पंत के संदर्भ में असत्य है। ऑप्शन दिया गया है पंत की कविता में प्रकृति और मनुष्य के अंतरंग संबंधों की पहचान है। उन्होंने आधुनिक हिंदी कविता को एक नई अभिव्यंजना पद्धति एवं काव्य भाषा से समृद्ध किया। भावों की अभिव्यक्ति के लिए सटीक शब्दों के चयन के कारण उन्हें शिल्पी कवि कहा जाता है। सुमित्रा नंदन पंत को एक भारतीय आत्मा कहा गया है।
तो इसमें असत्य कथन कौन है? जैसे इस प्रश्न का अंत हुआ ऑप्शंस के माध्यम से, तुरंत आपके दिमाग में आ गया होगा कि ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल गलत है, एक भारतीय आत्मा। तो अभी इसी प्रैक्टिस सेट में बताया गया माखनलाल चतुर्वेदी। वैसे हम लोग आजीवन पढ़ते आ रहे हैं कि सुमित्रा नंदन पंत प्रकृति के सुकुमार कवि हैं, वो एक भारतीय आत्मा नहीं कहे जाते हैं। सही जवाब हो गया ऑप्शन डी। बाकी आगे के लिए ऑप्शन के जितने भी ए बी सी हैं उनको ध्यान में रखिए, किसी भी तरीके से सवाल पूछे जाएं अगर फाइनल एग्जाम में तो वहां पर आप अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे। कई बार देखने में आता है कि बैट्समैन प्रैक्टिस मैच में शतक पे शतक लगाते हैं, लेकिन फाइनल मैच में जीरो पर आउट हो जाते हैं। इसीलिए प्रैक्टिस तो जरूरी है लेकिन ज़्यादा नहीं। चलिए आगे बात करते हैं। अगला प्रश्न है, केदारनाथ अग्रवाल के संदर्भ में असत्य है। हम सटीक प्रैक्टिस यहाँ पर कर रहे हैं तो जीरो पर आउट होने की कोई संभावना नहीं है, बल्कि आप लोग चयनित होकर आएंगे और कमेंट भी करेंगे। प्रश्न था कि केदारनाथ अग्रवाल के संदर्भ में असत्य है। केदारनाथ अग्रवाल का जन्म उत्तर प्रदेश के बादा में हुआ। केदारनाथ अग्रवाल प्रगतिवादी धारा के प्रमुख कवि माने जाते हैं। जन सामान्य का संघर्ष और प्रकृति सौंदर्य की उनकी कविताओं का मुख्य प्रतिपाद्य है। पूर्वांचली सभा का दैनंदिन जीवन अपने खुलेपन और उमंग के साथ उनके काव्य में अभिव्यक्त हुआ। तो आपने बहुत ही गंभीरता के साथ पूरे ऑप्शंस को देखा और तब आप बता सकते हैं कि असत्य कथन कौन है। सही जवाब इसका बहुत सारे विद्यार्थियों के दिमाग में आने लगा होगा कि जन्म तो उनका बादा में हुआ, सही है। केदारनाथ अग्रवाल प्रगतिशील धारा यानी प्रगतिवादी धारा की कवि माने जाते हैं, ये भी सही है। जन सामान्य का संघर्ष और प्रकृति सौंदर्य इनकी कविताओं में मिलता है, ये भी सही है। यहाँ पर लिखा गया पूर्वांचली समाज का दैनंदिन जीवन इनके कविताओं में मिलता है, तो ये क्या हो गया, ऑप्शन गलत हो गया। ये हो गया आपका बुंदेलखंड। आप देख रहे हैं बुंदेलखंड, बुंदेलखंडी समाज का यहाँ पर चित्रण दिखाई देता है इनके रचनाओं में, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। और ये तो जिस एरिया से हम रिलेटेड हैं वहां से हमने इसको जोड़ दिया, क्योंकि आप जानते हैं कि जो व्यक्ति जहां से रहता है कहीं ना कहीं उस चीज को घुसेड़ देता है, तो वही यहाँ पर हुआ, पूर्वांचली समाज को हमने जोड़ दिया। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला प्रश्न है, संगीतात्मकता उनके काव्य की एक अन्यतम विशेषता है। उनके यहाँ प्रकृति का यथार्थवादी रूप व्यक्त हुआ है, जिसमें शब्दों का सौंदर्य है, ध्वनियों की धारा है और स्थापत्य की कला है। यह कथन किस के संदर्भ में है? एक तो इस कथन को आपको सीरियसली देखना है, आ, किसके बारे में ये बातें कही गई हैं। ऑप्शन दिया गया है सुमित्रानंदन पंत, माखनलाल चतुर्वेदी, केदारनाथ अग्रवाल, राजेश जोशी। तो तुरंत आपके दिमाग में आ गया होगा कि जब हम केदारनाथ अग्रवाल को पढ़ रहे थे तो उस उनके बारे में बताया गया कि सं, संगीतात्मकता माझी बंसी न बजाओ मेरा मन डोलता है, टन डोलता है, इस टाइप से अपनी कविताओं को सुना होगा, ठीक है। और जब भी केदारनाथ अग्रवाल की कविताओं को पढ़ेंगे तो उसमें संगीतात्मकता है, उसकी एक खास विशेषता है। इसके साथ ही प्रकृति का यथार्थवादी चित्रण दिखाई पड़ता है। और बताया गया है यहाँ पर कि शब्दों का सौंदर्य है, ध्वनियों की धारा है और स्थापत्य की कला है। तीन चीजों की तरफ यहाँ पर संकेत किया जा रहा है। इस कथन को हल्के में बिल्कुल लेने की जरूरत नहीं है। हो सकता है कि घुमाकर सवाल पूछ लिया जाए। तो यहाँ पर हमारे साथ जितने भी विद्यार्थी जुड़े हुए हैं वो फास्ट बॉलर के तो खिलाड़ी हैं ही, बैट्समैन, वो स्पिनर को भी अच्छे से खेलते हैं। तो ये है क्या, स्पिनर की गेंद थी, तो इसको ध्यान में आपको रखना है। आगे बात करते हैं अगले प्रश्न के ऊपर। केदारनाथ अग्रवाल की कविताओं का सही समूह नहीं है। सही समूह नहीं है केदारनाथ अग्रवाल की कविताओं का। ऑप्शन दिया गया है नींद के बादल, युग की गंगा। ऑप्शन बी फूल नहीं रंग बोलते हैं, आग का आईना। ऑप्शन सी पंख और पतवार, हे मेरी तुम। ऑप्शन डी मार प्यार की थापे, कहे केदार खरी खरी, युगधारा। तो कौन सा ऑप्शन है चारों में जो कि केदारनाथ अग्रवाल की कविताओं का सही समूह नहीं है? बिल्कुल आप सभी के दिमाग में इसका सही उत्तर आ रहा है ऑप्शन डी युगधारा नाम से एक ही रचना आकर कबाड़ कर दी केदारनाथ अग्रवाल की कविताओं का जो समूह नहीं है। युगधारा किसका हो गया? नागार्जुन का। और इसको मैंने जानबूझकर डाला हुआ है क्योंकि आप इतना बार प्रैक्टिस कर लें, इतना बार प्रैक्टिस कर लें कि 360 डिग्री पर भी शॉट्स लगा लें। तो यहाँ पर सही जवाब हो गया ऑप्शन डी। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। एक बीते के बराबर यह हरा ठिगना चना छोटे गुलाबी फूल का बाधे मुरैठा शीश पर सजकर खड़ा है। उपयुक्त पंक्तियाँ किस कविता से ली गई? ग्राम श्री चंद्रगाना से लौटती बेर, मेघ आए, इनमें से कोई नहीं। तो आप देख रहे हैं कि ये जो कविता दी गई है, पंक्तियाँ दी गई हैं, आपके दिमाग में तुरंत आ गया होगा कि ऑप्शन बी इसका सही जवाब होगा, चंद्रगहना से लौटती बेर। ठीक है, केदारनाथ अग्रवाल की कविता है, इसको ध्यान में रखिए। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला प्रश्न है कि प्रकृति या जड़ पदार्थों में मनुष्य के गुणों का आरोप करके चेतन के समान उनकी चेष्टाओं का चित्रण कौन सा अलंकार कहलाता है? यहाँ पर देख रहे हैं आप कि हिंदी व्याकरण से रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन आ गया। और जब आप क्षितिज भाग एक पढ़ेंगे तो इसमें अपेक्षाकृत कम व्याकरण के पोर्शन को दिया गया है। तो जो दिया गया था मैंने उसको आपके सामने प्रस्तुत करने का प्रयास किया है और ये प्रश्न केवीएस में आ चुका है, तो इसको ध्यान में रखना है। आपने पढ़ लिया होगा कि प्रकृति या जड़ पदार्थों में मनुष्य के गुणों का आरोप करके चेतन के समान उनकी चेष्टाओं का चित्रण करना क्या कहलाता है? ऑप्शन दिया गया है मानवीकरण, रूपक, प्रतीप, यमक। सही जवाब है ऑप्शन ए, मानवीकरण अलंकार। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला प्रश्न है कि सर्वेश्वर दयाल सक्सेना के संदर्भ में असत्य है। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का जन्म उत्तर प्रदेश के बस्ती में हुआ।
चर्चित बाल पत्रिका पराग के संपादक बने। दिनमान में प्रकाशित चर्चे और चरखे स्तंभ के लिए सर्वेश्वर बहुत चर्चित रहे हैं। उन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर जो ऑप्शन असत्य है, अगर एनसीईआरटी अच्छे से पढ़े होंगे तो आपके दिमाग में आ गया होगा। सही जवाब है ऑप्शन डी, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, जो कि ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये ऑप्शन क्या हो गया, गलत हो गया। ऊपर के जो भी ऑप्शन दिए गए हैं सब क्या है, सही है। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। पूछा गया कि निम्नलिखित में से सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की कविता संग्रह नहीं है। काठ की घंटियां, बांस का पुल, एक सूनी नाव, हड्डियों में छिपा ज्वर। तो ऑप्शन को देखने के बाद आपके दिमाग में तुरंत आंसर आ गया होगा। सही जवाब है ऑप्शन डी, हड्डियों में छिपा ज्वर। ये क्या है, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की कविता संग्रह नहीं है। बाकी ऊपर की तीनों रचनाओं को आप देख रहे हैं सब सर्वेश्वर दयाल सक्सेना से जुड़ी हुई है। हड्डियों में छिपा ज्वर जो है ये है चंद्रकांत देव ताले का, तो इसको भी ध्यान में रखिए, हो सकता है कि आगे आ जाए। आगे बात करते हैं, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की कविता संग्रह नहीं है। Same to same question, option केवल चेंज हुआ है। ऑप्शन दिया गया है गर्म हवाएं, कुआनो नदी, कैदी और कोकिला, खूंटियों पर टंगे लोग। तो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की कविता संग्रह या कविता के अंतर्गत कौन सा ऑप्शन नहीं है? बिल्कुल आपके दिमाग में सही जवाब ऑप्शन सी, कैदी और कोकिला, जो कि माखन लाल चतुर्वेदी एमएलसी की रचना है, कैदी और कोकिला। आगे बात करते हैं, अगला प्रश्न है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना के संदर्भ में असत्य है। नई कविता के प्रमुख कवि सक्सेना ने उपन्यास, नाटक, कहानी, निबंध एवं प्रचुर मात्रा में बाल साहित्य नहीं लिखा है। सर्वेश्वर के काव्य में ग्रामीण संवेदना के साथ शहरी मध्यवर्गीय जीवन बोध भी व्यक्त हुआ है। यह बोध उनके कथ्य में ही नहीं, भाषा में भी दिखाई देता है। सर्वेश्वर की भाषा सहज एवं लोक की महक लिए हुए है। तो कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो कि यहाँ पर असत्य है, हमें बताना है। सही जवाब है ऑप्शन ए। लिखा गया कि बाल साहित्य नहीं लिखा है, जबकि आप देखेंगे कि सर्वेश्वर दयाल सक्सेना ने उपन्यास, नाटक, कहानी, निबंध, कविता के साथ साथ उन्होंने बाल साहित्य भी प्रचुर मात्रा में लिखा हुआ है। सही जवाब है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, मेघ आए कविता में कवि ने मेघों के आने की तुलना सज कर आए किस प्रवासी अतिथि से की है? तो मेघ आए कविता काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छी भी है। तो यहाँ पर एक अतिथि की तुलना की गई, वो कौन है? मामा, मौसा, फूफा, दामाद। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन डी। कविता में आप देखेंगे बार बार इस शब्द के लिए पाहुन शब्द का प्रयोग किया गया है दामाद के लिए, ठीक है। तो मेघ आए कविता में इसी प्रवासी अतिथि की चर्चा की गई है। आगे बात करते हैं, अगला जो प्रश्न है, क्षमा करो गांठ खुल गई अब भरम की। क्षमा करो गांठ खुल गई अब भरम की, यह कथन किस कवि का है? ऑप्शन दिया गया है सुमित्रा नंदन पंत, माखनलाल चतुर्वेदी, केदारनाथ अग्रवाल, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। तुरंत आपके दिमाग में इसका उत्तर आने लगा होगा। और ये पंक्ति देखने में बहुत छोटी लग रही है, लेकिन बहुत इसमें अर्थ है। क्षमा करो गांठ खुल गई अब भरम की। भरम की गांठ खुलना बहुत ही जरूरी है। मतलब कि अगर आपको लग रहा है कि किसी का पीडीएफ आप पढ़ लेंगे, किसी का बनाया गया नोट्स पढ़ लेंगे और कोई एक वन लाइनर किताब आपको मिल जाएगी तो आप पास हो जाएंगे, नहीं, उसमें आपको मेहनत करना पड़ेगा, कदम से कदम मिलाकर चलना पड़ेगा और आप इसके हकदार हैं और आपको इसका हक मिलकर रहेगा। भरम में रहने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ तो एक इसकी व्याख्या अपने हिसाब से मैंने कर दी, लेकिन जब आप मेघ आए कविता पढ़ेंगे तो उसमें इसकी चर्चा की गई है कि क्षमा करो गांठ खुल गई अब भरम की। यह कथन किसका है? तो सही जवाब है ऑप्शन डी, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला प्रश्न है कि चंद्रकांत देवताले के संदर्भ में असत्य है। चंद्रकांत देवताले के संदर्भ में असत्य है। चंद्रकांत देवताले का जन्म जिला बैतूल मध्य प्रदेश में हुआ। देवताले की कविता की जड़ें गांव, कस्बों और निम्न मध्य वर्ग के जीवन में है। कविता की भाषा में अत्यंत पारदर्शिता और एक विरल संगीतात्मकता दिखाई देती है। इनको कोई साहित्यिक पुरस्कार या सम्मान नहीं मिला है। तो चंद्रकांत देवताले के बारे में कौन सा कथन असत्य है? आपके दिमाग में तुरंत इसका जवाब आने लगा होगा और बिल्कुल सही आ रहा है कि आप लोगों ने जब एनसीईआरटी का अध्ययन किया तो उसमें कई पुरस्कारों के बारे में चर्चा की गई है। देव, देवताले को कई पुरस्कार मिले हुए हैं अलग-अलग एरिया में, लेकिन यहाँ पर बताया जा रहा है कि कोई पुरस्कार नहीं मिला। इस तरीके से ये ऑप्शन क्या हो गया, गलत हो गया। और बाकी जितने भी ऑप्शन ऊपर दिए गए हैं सब ऑप्शन सही हैं, तो उनको आगामी परीक्षा के दृष्टिकोण से बिल्कुल ध्यान में रखिए। आगे बात करते हैं, पूछा गया कि देवताले जी की प्रमुख कृतियों के सार्थक समूह में शामिल नहीं है। सार्थक समूह में शामिल नहीं है देवताले की। ऑप्शन ए, हड्डियों में छिपा ज्वर, दीवारों में दीवारों में पर खून से, लकड़बग्घा हंस रहा है, भूखंड तप रहा है, पत्थर की बेंच, इतनी पत्थर रोशनी, उजाड़ में संग्रहालय, खूंटियों पर टंगे लोग। तो इस प्रश्न को आपको थोड़ा सा ध्यान से देखने की जरूरत है। पहले कैसे प्रश्न बनते थे, सामान्य तौर पर एक एक रचनाओं को चार ऑप्शन में दिया दे दिया जाता था, लेकिन अब धीरे धीरे चेंज हो रहा है पैटर्न। अब समूहों में रचनाएं पूछी जा रही हैं और एक दो रचनाएं इधर उधर करके प्रश्न बन जा रहे हैं। सही जवाब आपके दिमाग में आ गया होगा कि ऑप्शन डी है, खूंटियों पर टंगे लोग, जो कि सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का हो गया। तो इस तरीके से ऑप्शन क्या हो गया, गलत हो गया, और बाकी जो भी ऑप्शन है वो सही है। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से यमराज की दिशा किसकी कविता है? यमराज की दिशा नाम से किसने कविता लिखी? ऑप्शन दिया गया है राजेश जोशी, चंद्रकांत देवताले, केदारनाथ अग्रवाल, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। तो आपके दिमाग में इसका सही जवाब बिल्कुल आ रहा है। सही जवाब है ऑप्शन बी, चंद्रकांत देवताले ने लिखा यमराज की दिशा।
आगे बात करते हैं, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से राजेश जोशी के प्रमुख काव्य संग्रह नहीं है। एक दिन बोलेंगे पेड़, मिट्टी का चेहरा, नेपथ्य में हँसी, तीन पंक्तियों के बीच। तो आप देख रहे हैं कि राजेश जोशी के प्रमुख काव्य संग्रह में नहीं है। आपके दिमाग में थोड़ा सा इस पे आपको मशक्कत करनी पड़ेगी, ये बहुत इजी क्वेश्चन नहीं है। आप देख रहे हैं सही जवाब है ऑप्शन डी, तीन पंक्तियों के बीच में नहीं बल्कि दो पंक्तियों के बीच में यहाँ पर इनकी इनकी रचना है। दो पंक्तियों के बीच में होना चाहिए, उसी को तीन कर दिया गया। देख रहे हैं माइनर मिस्टेक, बल्कि आप लोगों को चकमा इसको गुगली कहा जा सकता है अगर क्रिकेट के शैली में मैं बोलूं तो, और कई लोग इसमें आउट भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए राजेश जोशी के काव्य संग्रहों के बारे में आपने देख लिया, ऊपर के तीनों ऑप्शन सही है, नीचे का अगर तीन के स्थान पर दो हो जाएगा तो भी सही हो जाएगा, लेकिन प्रश्न तो प्रश्न होता है, सही जवाब हो गया ऑप्शन डी। और मेरे दिमाग में जैसे ही मैं तीन लिखा, तीन पंक्तियों के बीच, तो मेरे दिमाग में वही क्रिकेट के स्टंप आ रहे थे। सही जवाब है ऑप्शन डी। आगे बात करते हैं, अगला प्रश्न है राजेश जोशी के संदर्भ में असत्य है। राजेश जोशी की कविताएँ गहरे सामाजिक अभिप्राय वाली होती हैं। वे जीवन संकट के में भी, वे जीवन संकट, वे जीवन के संकट में भी गहरी आस्था को उभारती हैं। उनकी कविताओं में राष्ट्रीय बोली बानी, मिजाज और मौसम सभी कुछ व्याप्त है। उनके काव्यलोक में आत्मीयता और लयात्मकता है। अच्छा, एक चीज और ध्यान में रखना है कि जब भी आप कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देने जाते हैं तो उसके विकल्प अपेक्षाकृत लंबे चौड़े होते हैं, क्योंकि टाइप करके कॉपी पेस्ट करना रहता है, तो इसी टाइप से क्वेश्चन बनते हैं। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आप लोगों को भी ये प्रैक्टिस सेट देकर अच्छा लग रहा होगा कि मानो हम एग्जाम हॉल में ही बैठे हैं। फिर चलते हैं क्वेश्चन के ऊपर। राजेश जोशी के संदर्भ में असत्य है, मैंने चारों ऑप्शन पढ़ा, आप लोगों ने भी इसको सीरियसली देख लिया होगा। सही जवाब है ऑप्शन सी, उनकी कविताओं में राष्ट्रीय बोली के स्थान पर होना चाहिए था स्थानीय बोली। ठीक है, बस एक शब्द की वजह से यहाँ पर क्या हो गया, आंसर गलत हो गया ये। बाकी जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं सब राजेश जोशी के संदर्भ में सही है। तो इसी तरीके से आप प्रैक्टिस करते रहिए और तुरंत अपना दिमाग खुद है, दिमाग तो इतना शैतान होता है, चतुर होता है कि वो समय पर ही काम करता है। आप जाएँगे एग्जाम हॉल में, आपका वही दिमाग जो कि इसके पहले कुंद चल रहा होगा, आपको लग रहा होगा कि आप कुछ नहीं पढ़े हैं, लेकिन वही जाकर बहुत फास्ट काम करने लगेगा। तो अपने दिमाग पर जरूर विश्वास कीजिए। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है, सुमेलित नहीं है हमें बताना है। ऑप्शन दिया गया है ग्रामश्री पंत का, मेघ आए सक्सेना का, बच्चे काम पर जा रहे हैं देवताले का, कैदी और कोकिला चतुर्वेदी का। तो प्रश्न देखने के बाद आपको लग रहा होगा, विकल्पों को देखने के बाद कि सुमेलित कौन सा नहीं है। बिल्कुल सही जवाब आप लोगों के दिमाग में आ रहा है कि ऑप्शन सी जो है वो सुमेलित नहीं है, बल्कि यहाँ पर राजेश जोशी का नाम होना चाहिए था। तो इस तरीके से ऑप्शन सी क्या हो गया, बच्चे काम पर जा रहे हैं देवताले का ना होकर राजेश जोशी का। बाकी और जो भी ऑप्शन दिए गए हैं सब सही है। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 45 का सही जवाब हो गया सी।
तो इस पूरे प्रैक्टिस सेट में हमने 45 क्वेश्चन पर ही बात की और कई विद्यार्थियों के दिमाग में आ रहा है कि काश 50 हो जाता, तो 50 और 100 का खेल केवल क्रिकेट में होता है। और कई बार तो आपने देखा होगा कि 99 पर भी विकेट गिरता है, 49 पर भी गिरता है, 45 पर भी गिरता है, लेकिन आगे चलकर वही बैट्समैन शतक भी लगा देता है। तो 100 रन तो आपको केवीएस में बनाना है, प्रैक्टिस सेट में 100 रन बनाकर क्या करेंगे? तो ध्यान में रखिए, क्वेश्चंस को नहीं देखना है, क्वेश्चंस का जो पैटर्न था और आपने इसमें जो सहभागिता की आखिर तक इस प्रैक्टिस सेट को देखे तो उसको देखकर आपको क्या लगा, आपके कॉन्फिडेंस को कितना बूस्टअप मिला, कितना अच्छा लगा, ये सारी चीज़ें आप खुद आभास कर रहे होंगे। कमेंट्स के माध्यम से मुझे भी बता सकते हैं, इसलिए कमेंट्स जरूर कीजिए। और इसी तरीके से अन्य पुस्तकें जो बची हुई हैं अभी, आपकी परीक्षा के पहले सभी चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी। और मेरा मानना यही रहता है कि आखिर तक हमें युद्ध में लड़ते रहना है, तभी जय हासिल होगी, विजय होगी। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।